Good morning to all of you. तो price elasticity of demand पे आज हम थर्ड क्लास पर हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में यही हो सकता है कि price elasticity of demand के मेथड्स को डिस्क्राइब करो, जिसमें कि हमने सबसे पहले परसेंटेज मेथड को अच्छे से जाना और समझा। उसके बाद हम परसेंटेज मेथड को समझने के बाद एक्सपेंडिचर मेथड पर आए, जो कि लास्ट क्लास क्लास नंबर टू था, और वहां पर हमने एक्सपेंडिचर मेथड को भी अच्छे से समझा, उसका हमने डायग्राम बनाया। इसके साथ साथ price elasticity of demand में हम जो है इनकम इलास्टिसिटी ऑफ demand के बारे में भी आज समझेंगे कि इनकम इलास्टिसिटी of demand क्या होता है। जी, इनकम इलास्टिसिटी of demand में अगर आप देखेंगे, फॉर एग्जांपल मान लीजिए इस बार कोई एक गुड्स है, कोई एक गुड्स है और मान लीजिए गुड्स ये एक्स है, तो मैं यहां पर इसके प्राइस की बात नहीं करूंगा, हां मैं इसके डिमांड की बात जरूर करूंगा और मैं बात इनकम की करूंगा। ठीक है जी, बात करेंगे इनकम की और बात करेंगे किसकी, डिमांड की। तो अगर मैं इनकम की यहां पर बात करता हूं तो इनकम क्या है हमारे पास में, इनकम मान लीजिए मेरी इनकम दस हजार रुपये है। ठीक है जी, क्लियर है। तो मान लीजिए मेरी इनकम कितनी है, दस हजार रुपये है, और बात करता हूं मैं यहां पर डिमांड की। तो डिमांड में अगर आप देखते हैं तो डिमांड में एक कोई कमोडिटी है, उसके हंड्रेड यूनिट डिमांड की जा रही है। प्राइस का कोई रोल नहीं रहेगा क्योंकि हम पढ़ रहे हैं इनकम इलास्टिसिटी of demand, तो यहां पर इनकम और डिमांड की बात होगी। अब मेरे इनकम में चेंजेस आ रहे हैं, क्या चेंज हो रहा है, मेरे इनकम जो है अब वो दस हजार रुपए से बढ़कर बारह हजार रुपए हो गई है। तो अब मैं यहाँ पर कंजम्पशन भी ज़्यादा कर पाऊंगा, तो कंजम्पशन में मैं यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैं एक सौ चालीस यूनिट आपका कंजम्पशन कर पाऊंगा, क्योंकि इनकम बढ़ेगी तो फिर मैं कंजम्पशन बढ़ाऊंगा, वो भी उस केस में जबकि मेरे पास में एक्स गुड्स क्या हो, नॉर्मल गुड्स हो तब। अगर ये नॉर्मल गुड, गुड है तब नॉर्मल गुड्स में, क्योंकि नॉर्मल गुड्स के केस में ही ऐसा देखने को मिलता है। नॉर्मल गुड्स का मतलब कि अच्छी क्वालिटी की चीजें, ब्रांडेड चीजें। तो जब कंज्यूमर की इनकम बढ़ती है तो कंज्यूमर क्या करता है, वो नॉर्मल गुड्स का जो है कंजम्पशन, अच्छी ब्रांडेड चीजों का कंजम्पशन है वो बढ़ा देता है। तो यहाँ पर इसकी डिमांड ये बढ़ेगी। तो यहाँ पर अगर आप इलास्टिसिटी ऑफ इनकम अगर आप निकालने जा रहे हैं तो आप यहाँ पर सबसे पहले आप ये समझिएगा, इसका फॉर्मूला हो गया क्या, percentage change in quantity demanded, percent change in demand divided by divided by percentage change, percentage change in price नहीं, percentage change in income. Clear है जी, समझे मेरी बात? तो ये क्या हो गया, इलास्टिसिटी ऑफ इनकम हो गया। अब आप परसेंटेज चेंज इन डिमांड आप कैसे निकालेंगे, एज यूजुअल जैसे आप निकालते आए हैं, परसेंटेज चेंज इन डिमांड की अगर हम बात करें, percentage change in demand equals to क्या होगा, delta Q by Q into hundred. और परसेंटेज चेंज इन डिमांड अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आप इस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं कि चेंज इन डिमांड कितना है आपके पास में, 40, और डिवाइडेड बाय इनिशियल क्वांटिटी आपका आ गया 100 और इंटू 100, तो 40% आपका चेंज आ गया। और परसेंटेज चेंज इन प्राइस की बात करें तो percentage change in sorry income की बात करें, percentage change in income, income में कितने परसेंट का चेंज आया, तो इनकम में अगर आप चेंज देखोगे, परसेंटेज चेंज इन इनकम कैसे निकालोगे, change in income original income multiply by 100। तो चेंज इन इनकम कितना है आपका 2000, ये 20% है, साफ साफ आपको नजर आ रहा है। ओरिजिनल इनकम 10,000 और मल्टीप्लाई बाय क्या करेंगे आप 100, तो इनकम में चेंज कितना आया आपका, इनकम में आपका 20% का चेंज देखने को यहां पर मिला है। तो यहां पर आप देखिएगा जब आप इलास्टिसिटी ऑफ इनकम कैलकुलेट करेंगे तो परसेंटेज चेंज इन डिमांड आपका 40% and percentage change in income आपका 20%, और यहां पर आपके पास में क्या आया, टू इलास्टिसिटी ऑफ इनकम आया। इसका मतलब यह है कि अगर कंज्यूमर की इनकम में जितने भी परसेंट का चेंज आएगा वो एक नॉर्मल गुड्स के कंजम्पशन में उसका ट्वाइस चेंज देखने को मिलेगा। अगर 2% इनकम बढ़ गई तो समझ जाइए इस महीने नॉर्मल गुड्स का कंजम्पशन उसका पहले से 4% राइज होने वाला है। क्लियर है? तो एक बात और समझ लीजिए कि यहां पर आपका नेगेटिव नहीं आया। नेगेटिव क्यों नहीं आया? क्योंकि आपने 12,000 में से 10,000 माइनस करा तो पॉजिटिव 2,000, और यहां पर भी आपने 140 में से आपने 100 माइनस करा तो पॉजिटिव का 40। तो मतलब एक बात समझ जाइएगा, नॉर्मल गुड्स के केस में आपका इलास्टिसिटी ऑफ इनकम क्या रहेगा, आपका पॉजिटिव आंसर रहेगा। लेकिन अगर यही बात करूं मैं एक इंफीरियर गुड्स की, तो आइए समझते हैं अब हम कहानी कुछ इंफीरियर गुड्स की। तो जी इंफीरियर गुड्स के केसेस में अगले पेज पर ही करते हैं। मान लीजिए जो गुड्स एक्स है इस बार वो क्या है, वो एक इंफीरियर गुड्स है। वो क्या है, वो एक इंफीरियर गुड्स है। ठीक है जी, क्लियर है। तो ये क्या है हमारे पास में, ये हमारे पास में एक नहीं, इलास्टिसिटी ऑफ demand ही कंटिन्यू चल रहा है जी। कल इस चैप्टर को हम कंप्लीट कर लेंगे, इलास्टिसिटी ऑफ demand को कल आ, एक क्लास और लेंगे, देन इसको हम फिनिश कर लेंगे। प्रोडक्शन फंक्शन पर उसके बाद हम उसके बाद सॉरी उसके बाद हम सप्लाई पर आएँगे और सप्लाई को करने के बाद हम डिमांड एंड सप्लाई से जो है आप प्राइस डिटर्मिनेशन पढ़ेंगे, उसके बाद हम जाएँगे प्रोडक्शन फंक्शन पे। क्या ज़्यादा चैप्टर अब रहा नहीं हमारा। गुड्स एक्स हमारे पास में क्या है, इंफीरियर गुड्स। तो अगर इंफीरियर गुड्स है तो बात मैं यहां पर करता हूं इनकम की, और बात करते हैं यहां पर हम जो है डिमांड की। इंफीरियर गुड्स वो गुड्स होती है जो लो क्वालिटी की होती हैं। तो वही एग्जांपल लेते हैं, दस हजार रुपये इस बार आपकी इनकम दस हजार से बढ़कर के आपकी इनकम बारह हजार रुपये हो गई है। तो आपका जो है इस बार डिमांड आपका इंक्रीज नहीं होगा, डिमांड आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चंस कब तक बताऊंगा, तो चलिए मैं आ, कल से आपको डेली हर चैप्टर वाइज क्वेश्चन बताऊंगा। हर दिन आपको लाइव क्लास में आकर के मैं यहाँ पर क्वेश्चंस लास्ट के आ, मान लीजिए पांच मिनट में, कल से क्लास ओवर होने के बाद लास्ट के पांच मिनट हम चर्चा करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, स्टार्टिंग से चैप्टर नंबर वन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है, next day chapter number two, next day chapter number three, हर दिन मैं चैप्टर वाइज आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा। ठीक है, क्लियर है जी? ठीक है, अब सामने देखें जरा, बारह हजार रुपए। अब इंफीरियर गुड्स से तो इनकम बढ़ेगी तो आप घटिया वस्तु की डिमांड को बढ़ाएंगे नहीं, घटिया वस्तु से आप हाथ जोड़ करके आप अच्छी तरफ, अच्छे गुड्स की तरफ जाएंगे तो कहीं ना कहीं इंफीरियर गुड्स की डिमांड कम होगी। तो यहां पर इसकी डिमांड जो है <laughs> वो कम हो गई है, मान लीजिए वो साठ हो गई है। ठीक है, तो यहां पर आप देखेंगे वही आप इलास्टिसिटी ऑफ निकालेंगे क्या, कि आप इलास्टिसिटी ऑफ इनकम अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो percentage change in demand, percentage change in demand divided by Percentage change in percentage change in demand divided by percentage change in income. ठीक है जी, क्लियर है। और यहां पर हम बात करते हैं परसेंटेज चेंज इन डिमांड की, तो परसेंटेज चेंज इन डिमांड, तो डिमांड में कितने परसेंट का चेंज आया, तो आप कैसे माइनस करना पसंद करेंगे बताइए। चलिए ऊपर से आप माइनस करेंगे नीचे, तो आपके पास में ये डेल्टा क्यू बाय क्यू और into hundred equals to forty by hundred into hundred equals to forty percent. ठीक है जी, क्लियर है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहां पर हम percentage change in income, percentage change in income, same formula आप अप्लाई करेंगे तो डेल्टा आई मतलब change in income divided by initial income into hundred. तो जी आप अगर यहाँ माइनस करें तो अगर आप यहाँ पर भी इसी ऑर्डर को फॉलो करोगे तो आपका माइनस दो हज़ार आएगा, क्योंकि आप ऑर्डर चेंज नहीं कर सकते, और अपॉन में दस हज़ार गुना सौ, तो बीस परसेंट आपका आ गया। अब आप यहाँ पर इनकम इलास्टिसिटी निकालेंगे आप, तो आपके पास में परसेंटेज चेंज इन डिमांड क्या है चालीस परसेंट और परसेंटेज इनकम कितना है बीस परसेंट और माइनस का है, तो माइनस टू आया। बेसिकली यहां पर भी मतलब यही है कि आपके इनकम में जितना चेंज आएगा आप इंफीरियर गुड्स के में आप जो है ट्वाइस आप उसका इंपैक्ट पड़ेगा। बट माइनस का साइन बस ये बता रहा है कि इनवर्स इफेक्ट पड़ेगा, इनकम बढ़ी है तो डिमांड कम कर दोगे, इनकम कम होगी तो डिमांड ज्यादा कर दोगे। क्लियर है जी? तो बेसिकली डिफरेंशिएट कैसे करोगे आप नॉर्मल गुड्स और इंफीरियर गुड्स को, क्योंकि नॉर्मल गुड्स के केस में प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ इनकम जो है पॉजिटिव होता है और इंफीरियर गुड्स के केस में प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ इनकम जो है वो नेगेटिव होता है। तो इस तरीके से आप इसको डिफरेंशिएट कर सकते हो। तो हमारा क्वेश्चन ही क्या था? क्वेश्चन हमारा था define the concept of income elasticity of demand. सबसे पहले आप percentage change in demand for X commodity and percentage change in income of consumer. Clear है जी? कुछ उसी तरीके से एग्जांपल आपके पास में यहाँ पर लिए हुए हैं। ठीक है, the value of the different types of goods consumed for inferior goods income elasticity less than आपके पास में जीरो, मतलब कि लेस देन जीरो ये बोल रहा है इनकम इलास्टिसिटी ऑफ इनकम, ये इसलिए कह रहा है लेस देन जीरो क्योंकि वो नेगेटिव फिगर होता है। ठीक है, नॉर्मल गुड्स में क्या रहता है कि जीरो से अबव रहेगा क्योंकि वो पॉजिटिव रहेगा और एक से कम होगा। अब एक से कम का मतलब ये हो गया भैया, अगर आपके इनकम में 50% का चेंज आया तो आप 50% ही उसको ट्रांसफर कर सकते हो आप किसी भी कंजम्पशन पे, तो वहाँ पर आपका दोनों में मैक्सिमम मैक्सिमम इक्वल हो सकता है। फॉर लग्जरी गुड्स 0 से 1 ही रहेगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, आपको इसके बारे में एग्जाम में लिखना है। तो सबसे पहले इनकम इलास्टिसिटी का एक फार्मूला लिख देना, percentage change in demand of X commodity divided by percentage change in consumer income, और, और आप हैशटैग डाल के लिख देना या स्टार बना के डाल देना in case of normal goods. अब नॉर्मल गुड्स के केस में आप एग्जांपल ले लेना, इनकम में चेंज करके, क्वांटिटी में चेंज करके, और जो भी ईडी आ रहा है उन पॉइंट में जो भी आप अपना एग्जाम्पल लीजिए और उसको आप वहाँ पर उस एग्जाम्पल से उसको आप जो है सॉल्व कर दो। और उसका एक इन्फीरियर गुड्स का भी केस ले लो, उसको सॉल्व कर दो। लिखने के लिए बहुत कुछ हो गया, बहुत फॉर्मूले हो गए, जैसे अभी आप देख पा रहे हो मैं खुद 2-3 पेज यहाँ पर लिख दिए हैं बिना उसको रीड किए हुए, ठीक है। तो ये वही बात कर रहा है कि 20% increase in the real income, जो मेरी आमदनी 10,000 से 12,000 हो रही थी उसको रियल इनकम कहते हैं, जो मेरे हाथ में आमदनी आती है। Instance that due to a 20% increase in the real income of the consumers, the demand for television sets increased by 10%. In this example, income elastic of demand for television sets equals 0.5. ठीक है, वो 0.5 आपका आ गया। Normally, an increase in the consumer's income tends to increase the demand for a most goods except what are known as the inferior goods. Generally देखने को मिलता है कंज्यूमर की इनकम बढ़ती है तो कंज्यूमर उसकी डिमांड को बढ़ा देता है, लेकिन एक्सेप्ट इंफीरियर गुड्स, क्योंकि इंफीरियर गुड्स के केस में ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। In case of inferior goods an increase in the income of consumers tends to reduce the demand for them. अगर इंफीरियर गुड्स का केस है तो इनकम बढ़ने पर वो उसकी डिमांड को क्या करेगा, वो उसकी डिमांड को कम कर देगा। सर न्यूमेरिकल में नॉर्मल गुड्स के केस में भी तो माइनस आ रहा है। नहीं, माइनस कहाँ आ रहा है, देखिए कहाँ आ रहा है। आप, आप कैसे माइनस करेंगे बताइए? अगर आप ऐसे माइनस करेंगे तो फिर आपका माइनस, और यहाँ पर भी क्या आएगा आपका माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका, अगर ये भी माइनस तो ये कट के पॉजिटिव ही तो आंसर आएगा आपका। अगर आप ऐसे माइनस कर देते हैं तो भी पॉजिटिव है, तो, तो भी पॉजिटिव है, तो माइनस तो आ नहीं रहा ना, तो इग्नोर करने की जरूरत नहीं, इसमें आपका माइनस आएगा ही नहीं। अब next question number 5, explain the cross elasticity of demand, how is elastic measure at the point of an demand curve. तो सबसे पहले हम बात कर, किसी करते हैं कि, अ, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की हम बात करते हैं, ठीक है। ये तो कल की क्लासेस में एक्सपेंडिचर मेथड का हमने ले लिया था इलास्टिक, यहाँ पे नहीं है। क्रॉस इलास्टिसिटी की बात करेंगे।
Cross elasticity of demand between two commodities help us to चलिए एक्सप्लेन द क्रॉस इलास्टिसिटी। देखिएगा अब बात करेंगे हम क्रॉस इलास्टिसिटी की। Cross elasticity of demand. Cross elasticity demand में क्या होगा, मान लीजिए कोई कमोडिटी है एक्स, मैं यहां पर गुड्स एक्स की बात कर रहा हूं, ठीक है, और मैं इसकी जो है इस पे दो चीजें होती हैं, अगर एक्स गुड्स है तो इसकी अपनी एक प्राइस भी होगी और इसकी अपनी एक डिमांड भी होगी। तो डिमांड मान लीजिए इसकी हंड्रेड यूनिट्स है, ठीक है। तो यहां पर मैं इसके प्राइस को कांस्टेंट रख रहा हूं, इसके प्राइस में कोई भी डिस्कशन नहीं करूंगा, प्राइस कांस्टेंट है। मैं क्या कर रहा हूं, प्राइस ले रहा हूं, बट जो इसका जो सब्स्टिट्यूट है ना, जो इसका सब्स्टिट्यूट है, जो सब्स्टिट्यूट गुड्स है, मान लीजिए वाई, ठीक है, वाई गुड्स है तो इसका भी अपना एक क्या होगा, अपना एक प्राइस होगा और अपना इसका एक डिमांड होगा। तो इसके डिमांड की बात मैं नहीं करूंगा, जैसे कि यहाँ पर मैं इसकी प्राइस की बात नहीं कर रहा, हाँ इसकी सब्स्टिट्यूट की प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ। सब्स्टिट्यूट की प्राइस जो है, मान लीजिए पेप्सी है और ये क्या है, कोक है, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं, क्या इतना सोचना, ये पेप्सी है और ये कोक है। तो मान लीजिए क्या हुआ कि जो है पेप्सी की प्राइस, ये हंड्रेड यूनिट तो अपना लोग पेप्सी कंज्यूम कर रहे थे, और कोक जो है उसकी अपनी एक प्राइस जो थी वो थी हमारे पास में मान लीजिए ट्वेंटी रुपीज, ठीक है जी, क्लियर है, ट्वेंटी रुपीज इसकी प्राइस थी। अब क्या हुआ कि पेप्सी की जो प्राइस है वो बढ़ गई, पेप्सी की प्राइस जो है वो बढ़ करके कितनी हो गई, वो सॉरी कोक की प्राइस बढ़ करके वो बाईस रुपए हो गई। तो प्राइस इंक्रीज हो रहा है, बट किसकी प्राइस, रिलेटिव गुड्स की प्राइस, रिलेटिव गुड्स में किसका सब्स्टिट्यूट ले रहा हूं मैं। तो आपको मालूम है जब वो चीज महंगी होगी तो लोग क्या करेंगे, लोग ओरिजिनल गुड्स की डिमांड ज्यादा करेंगे, क्लियर है, लोग क्या करेंगे, लोग जो है ओरिजिनल गुड्स की डिमांड ज्यादा करेंगे। हाँ नहीं चल रही। हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ जी, 20 से क्या हो गया 22। अब यहां पर आप देखेंगे प्राइस क्या होगी इसकी, इंक्रीज हो गई है। तो अब इसकी प्राइस इंक्रीज हो जाएगी तो कोक के सारे तो नहीं, कुछ कंज्यूमर अट्रैक्ट हो जाएंगे किसकी तरफ, पेप्सी की तरफ, क्योंकि ये कंपेटिवली चीप लगेगा और ये महंगा लगने लगेगा। और यहां पर इसकी डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और डिमांड इसकी होगी 140 यूनिट। ठीक है, 140 यूनिट्स होगी। तो अब यहां पर मैं बात किसी कर रहा हूं, यहां पर मैं अगर मैं price elasticity निकाल रहा हूं, price elasticity अगर मैं निकाल रहा हूं, एक्स और वाई दोनों कमोडिटी को लेके चल रहे हैं हम यहाँ पर इलास्टिसिटी के लिए। तो आप देखेंगे तो मैं डिमांड में चेंज किसके देख रहा हूं, percentage change in demand of X commodity divided by percentage change in price of Y commodity. Clear है जी? तो elasticity of X and Y commodity equals to percentage change in, uh, demand of X commodity क्या होगा आपका, percentage change in demand of X commodity. जरा बताइए क्या फॉर्मूला होगा, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं ना इसको। ठीक है, percentage change in of demand of X commodity क्या होगा हमारे पास में, बताएं जरा। तो हम change in quantity demanded of X commodity divided by original quantity of X into 100। ठीक है जी। अब बात करते हैं यहां पर हम, देखिएगा percentage, percentage change in price, same formula same बातें, percentage change in price of Y commodity equals to change in price divided by original price into 100, पर प्राइस किसका, वाई का। तो चलिए अब यहाँ पर एक्स डिमांड की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो एक्स डिमांड की बात करते तो क्या रखा था हमने, कितना चेंज आया था यहाँ पर, यहाँ पर 40 चेंज आया हमारा, कितना चेंज आया 40, और आउट ऑफ 100 इंटू 100, तो कितना परसेंट हुआ, ये 40% हुआ। ठीक है जी, क्लियर है, कितना परसेंट हुआ, ये 40% आपका चेंज आया।
ठीक है, और यहाँ पर आप देखेंगे कि ये आपका बढ़ गया और यहाँ पर प्राइस क्या हुआ, बढ़ा, तो ये पॉजिटिव आएगा या नहीं आएगा, तो ये आपका पॉजिटिव आएगा। तो यहाँ पर भी अगर आप चेंज करेंगे तो दो बटा बीस इंटू हंड्रेड, मैं एक आसान सा एग्जाम्पल ले रहा हूँ ताकि आपको ध्यान से मैं आपको याद भी रहे। तो कितना हुआ आपके पास पे, ये, ये आपका दस परसेंट हुआ। तो यहाँ पर आप अगर निकालते हैं elasticity of X and Y commodity, तो परसेंट एक्स चालीस और ये क्या हुआ दस, और पॉजिटिव रहेगा तो ये आपका क्या हुआ चार। तो जब क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ, आ, आपके पास में जो है डिमांड पॉजिटिव आ जाए तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो हम क्रॉस इलास्टिसिटी ले रहे हैं वो सब्स्टिट्यूट गुड्स की ले रहे हैं पॉजिटिव केस में, ठीक है ना, पॉजिटिव आ जाए। ये बात समझ में आई या नहीं आई, क्लियर है? अगर यही अगर नेगेटिव होता तो मतलब कि हम बात किसी कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप इस बात को समझिएगा कि यहाँ पर मैं एक गुड्स ले रहा हूँ एक्स, और जो कि मैं एग्जांपल के लिए कह रहा हूँ ये कार है, और एक गुड्स मैं ले रहा हूँ वाई जो कि मेरे पास में क्या है, पेट्रोल है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसकी कार की डिमांड की बात करूँगा और मैं इसकी प्राइस की बात करूँगा। इसकी डिमांड जो है सौ से एक सौ बीस हो गई है, जबकि इसकी प्राइस जो है वो पचास से पैंतालीस हो गई है। तो एक बात समझिएगा, जब आप यहाँ पर इलास्टिसिटी निकालेंगे तो ये अगर आप देखोगे इस तरफ से आप माइनस करेंगे, यहाँ इस तरफ से माइनस करेंगे तो ये तो आपके पास में पाँच और अपॉन में आपका फिफ्टी इंटू हंड्रेड आ गया प्राइस में चेंज, तो आपका ये दस परसेंट आपका प्राइस में चेंज आ गया जो कि पॉजिटिव है। बट यहाँ पर अगर आप निकालेंगे तो आपका आपका बीस अपॉन में हंड्रेड जो कि माइनस का इंटू हंड्रेड, तो आपका माइनस का बीस परसेंट है। तो जब आप प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ एक्स और वाई आप निकालने जाओगे तो परसेंटेज चेंज इन डिमांड तो आपके पास में बीस और आपके पास में एक्स दस, तो यहाँ पर आपका माइनस टू आएगा। तो जब क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपका माइनस टू आ रहा है, इसका मतलब क्या है, जो दोनों गुड्स हैं वो कौन सी गुड्स हैं, ये दोनों गुड्स कौन सी गुड्स हैं, ये दोनों गुड्स आपकी जो हैं कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं। परफेक्ट। ये क्रॉस इलास्टिसिटी का मतलब ये होता है, क्रॉस का मतलब तो यही होता है ना कि भैया डिमांड इसकी तो प्राइस किसी और की, तो क्रॉस हो गया ये, इसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं, ठीक है, क्लियर है। अब हम बात करते हैं यहां पर कि क्या कर रहे हैं, differentiate between the substitute and complementary goods on the basis of the cross elasticity of demand. ये डिफरेंशिएट आपका होगा क्रॉस इलास्टिसिटी में चेंज इन, ये तो एक बेसिक फार्मूला हो गया इसका कि अगर आप एक्स की डिमांड ले रहे हो तो प्राइस आप वाई की ले रहे हो, क्लियर है। और अगर इस केस में ये आप पढ़ेंगे क्लियर है? अगर पॉजिटिव आंसर आपके पास में आएगा, रिजल्ट आएगा, तो कह रहा है for an example suppose X and Y are two substitute goods and 10% reduction in the price of Y the causes the demand of X is to increase. तो ये कॉम्प्लीमेंट्री हुआ या नहीं हुआ? क्योंकि अगर उसका प्राइस डिक्रीज हो रहा है तो इसकी डिमांड इंक्रीज हो रही है। जब इनवर्स मूवमेंट होता है ना दो चीजों के बीच में, जब प्राइस किसी और की, डिमांड किसी और की ले रहे हो आप और उनके बीच में इनवर्स रिलेशन है तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स हैं वो, समझे? ये हमने ऑलरेडी डिमांड को पढ़ने के बाद ही पढ़ा है price elasticity of demand, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ पाए। तो वो बच्चे जो अभी रिसेंट में आजकल में जो ज्वाइन हो रहे हैं मेरे साथ में, वो प्लीज प्लीज आप पिछली क्लासेस को जरूर देखें। बहुत सारी बातें, छोटी छोटी बातें जब मैंने डिटेल में पीछे आपको बताया जब वो टॉपिक आया था सब्स्टिट्यूट और कॉम्प्लीमेंट्री का। तो ये वही बात कह रहा है, suppose X and Y are two substitute goods and a 10% reduction in the price of Y causes the demand for X to increase by 15%. In case the cross elasticity of demand of X will equal 15% divided by 10, 1.5. Goods may also be related to each other as a complement, as a complement. In case of complementary goods, देखिए यहां पर एक गड़बड़ है, यहां पर ना ये रिडक्शन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, ये increase in the price of Y goods होना चाहिए क्योंकि ये पॉजिटिव रिलेशन को बता रहा है। Goods may also be related to each other as complementary. In case of complementary goods, reduction in the price of one will cause the demand for the other complementary goods to increase. Thus, in case of substitute goods, price one good and the demand for another good move in the same direction, whereas in case of the complementary goods, they move in the opposite direction. However, as matter of the conventional value of the cross elasticity is taken to be positive when price demand of move to in the same direction. ये बात समझ में आई नहीं है? इसी बात को रीड कर लेंगे तो आप इसको लिख सकते हैं। क्लियर है जी? तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब है distinguish between the arc and the point elasticity of demand. Arc method क्या होता है? आर्क मेथड के बारे में पहले हम समझते हैं। क्वेश्चन कैसा आएगा और आपको करना कैसा पड़ेगा वो सब चीजें मैं अभी बताऊंगा आपको। सबसे पहले आर्क मेथड क्या होता है ये समझ लीजिए। एक एग्जांपल समझते हैं आर्क मेथड के बारे में। हमारा एक पहले प्राइस है किसी कमोडिटी का और उसी की ही क्वांटिटी की बात कर रहा हूं मैं। एक एक्स कमोडिटी है, इसकी ही प्राइस है और इसकी ही क्या है, इसकी डिमांड है। थोड़ा सा आज बहुत हो गया ब्लैक ब्लैक पे चल चल के, अब थोड़ा सा अब चीज चेंज करते हैं, है ना। आप पसंद करना कौन सा कलर आप पढ़ना चाहोगे बैकग्राउंड पे। ये नहीं, इस पर राइटिंग का मजा नहीं है, ये ठीक लग रहा है ज़्यादा बेटर। ये तो ब्लैक टाइप में ही हो गया, ये ज़्यादा बेटर लग रहा है, स्कूल वाली फीलिंग। ठीक है, आप पढ़ते हैं। ठीक है जी, हाँ जी। तो चलिए मैं एक गुड्स की बात कर रहा हूँ, कमोडिटी में एक्स की बात कर रहा हूँ।
कमोडिटी एक्स, और इसी की प्राइस और इसी के मैं डिमांड की बात कर रहा हूँ, इसी की प्राइस और इसी के मैं क्वांटिटी डिमांड की बात कर रहा हूँ, सेम गुड्स की। तो प्राइस जैसे ही 10 से 12 रुपए हो जाता है तो डिमांड जो है वो 100 से, क्योंकि प्राइस अगर इंक्रीज होगा तो जाहिर सी बात है डिमांड क्या होगा, डिक्रीज होगा, तो 100 से 60 पर पहुँच गया, 60 यूनिट पे पहुँच गया। ठीक है जी। अब यहाँ पर अगर आप निकालते हैं एक तरीका आपके पास में क्या, आ, कुछ इस तरीके से इलास्टिसिटी अगर आप निकालते हैं कुछ यहाँ पर, ये आपका पहले ओरिजिनल था ना, तो चेंज तो खैर यहाँ पर आपका कितना आया 2 रुपए का, और यहाँ पर चेंज कितना आया आपका, यहाँ पर चेंज आपका 40 का आया है। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर इस चीज को निकालेंगे, जरा इस बात को जरा समझने की कोशिश करो कि अगर आप इस तरीके से इसको निकाल रहे हो, आप इसको बेस बना रहे हो, तो जो प्राइस, और यहाँ पर आप इधर से निकाल रहे हो और आपका ये बेस बन रहा है, तो आपके पास से प्राइस इलास्टिसिटी एक अपना आ जाएगा, जो कि क्या आएगा आपका price elasticity आपका क्या आ जाएगा, price elasticity of demand क्या रहेगा आपका, तो परसेंटेज चेंज इन डिमांड, मैं डायरेक्ट करके बता रहा हूँ, बहुत बात मैं लिख चुका हूँ इस बातों को, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, चलिए बता देता हूँ फिर, परसेंटेज चेंज इन, फिर यहाँ तो लिखने की जरूरत नहीं है, खैर जो जहाँ लिखना है वहां बताऊंगा। परसेंटेज चेंज इन आपके पास में क्या डिमांड, अगर डिमांड की मैं बात करता हूं तो कितना चेंज आया परसेंटेज चेंज इन डिमांड, तो आपका कितना आया 40 बटा, ये अगर आप करते हैं तो 100 इंटू हंड्रेड, तो आपके पास में कितना आया ये, इसके पास में आपका जो है 40% आया। परसेंटेज मेथड की मैं बात कर रहा हूं, अभी मैं आर्क पे आऊंगा। और परसेंटेज चेंज इन प्राइस की बात करूं तो ये कितना 2/10 और मल्टीप्लाई बाय क्या हुआ 100, तो कितना है 20% आया। और आपको पता है एक तो नेगेटिव जरूर होगा इसमें से, आपका यहाँ पे ये नेगेटिव आ गया तो आपका माइनस टू आपका इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आ गया। लेकिन जब मैं इसी चीज को सेम चेंज को जब मैं यहां से कंपेयर करता हूं तो आप एक चीज को ऑब्जर्व करेंगे कि 2 का चेंज आया किस पर, 12 पे इंटू हंड्रेड, क्लियर है। जब मैं इसको रिवर्स जाता हूं यहां से तो इलास्टिसिटी मेरी चेंज हो जाती है। रिवर्स में जाता हूं यहां से ऐसे करता हूं तो मेरी इलास्टिसिटी क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, परसेंटेज डिफरेंट आएगा, इलास्टिसिटी मेरी चेंज हो जाएगी। तो ये एक ड्रॉबैक है परसेंटेज मेथड में, जब चेंज उतना ही आ रहा है तो आप लेफ्ट टू राइट जाओ या राइट टू आप लेफ्ट जाओ, तो जब वापस पीछे जाकर के आप देखते हो तो फिर आपका उतना ही आना चाहिए आपका, बट यहां पर क्योंकि बेस चेंज होने की वजह से परसेंटेज आपका डिफरेंट डिफरेंट आ जाएगा। जैसे एग्जांपल के लिए 2 का चेंज आया, अगर आप 12 पे निकालते हो तो गुणा 100, तो आपका परसेंटेज यहां पर वो आपका 20% नहीं आएगा, डिफरेंट आएगा। तो ये एक आपका ड्रॉबैक था किसमें, परसेंटेज मेथड में। इसलिए अब हम क्या करेंगे यहां पर, अब हम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड निकालने के लिए क्या करेंगे, ईडी कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे इस केस में, इस केस में हम करेंगे एक फार्मूला तो आप जानते ही हैं क्या, परसेंटेज change in quantity demand. सबसे पहले आप इस बात को समझिएगा, एक हमारा क्या होता है, जो और पहले वाला प्राइस होता है ना, इसको पी जीरो बोलते हैं और बाद वाले प्राइस को पी वन बोलते हैं, और पहले वाली क्वांटिटी को क्यू जीरो बोलेंगे और बाद वाली क्वांटिटी को क्यू वन बोलेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा। डिवाइडेड बाय, ये बेसिक फार्मूला तो था ही हमारा परसेंटेज मेथड में, परसेंटेज चेंज इन प्राइस। लेकिन यहां पर परसेंटेज चेंज इन डिमांड की अगर मैं बात करता हूं तो हम पहले कैसे निकाल रहे थे, percentage change in percentage change in quantity, percentage change in quantity demanded equals to, पहले हम निकालते थे delta Q by original quantity into hundred. लेकिन आप जब ओरिजिनल क्वांटिटी लोगे तो कुछ और रिजल्ट आएगा और न्यू क्वांटिटी नीचे लोगे तो कुछ और रिजल्ट आएगा वापस आने में। इसलिए यहां पर एक करेक्शन कर देते हैं हम, क्या कि नहीं तो हम पुरानी क्वांटिटी लेंगे, नहीं तो हम पुरानी क्वांटिटी लेंगे और नहीं तो हम न्यू क्वांटिटी लेंगे। ठीक है, हम लेंगे क्या, दोनों का एवरेज। समझे, क्लियर है? जिससे कि आप, आप आंसर आप आगे से पीछे जाओ या पीछे से आप वापस आगे जाओ, इस केस में आपका आंसर डिफर नहीं होगा। इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं आर्क मेथड। समझे या नहीं समझे? तो बेसिकली हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, आर्क मेथड। क्लियर है? चलिए जरा देखिए यहां पर पहले इसको पूरा कर लेते हैं आर्क मेथड आपके पास में, और ऐसे ही आप क्या निकालोगे, परसेंटेज चेंज इन प्राइस। तो अब आप delta P by original price नहीं, पी जीरो और पी वन दोनों का एवरेज, किसी एक को इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस देंगे। ये आपके पास में आ गया, ऐसे निकाल सकते हो आप। आप क्लियर है? जैसे अगर मैं यहीं की बात करूं तो आप जैसे मेरे दोनों तरीके से सवाल कर सकते हो आप। चलिए इसका मैं पहले सॉल्यूशन तक आपको दे ही दूं। देखिए तो यहां पर अगर मैं इसका सॉल्यूशन करता हूं तो डेल्टा क्यू, तो डेल्टा क्यू कितना है, चालीस, और दोनों क्वांटिटी का सम सौ प्लस साठ डिवाइडेड बाय टू और इंटू हंड्रेड। ठीक है जी, क्लियर है। तो सॉल्व करेंगे इसको हम, क्या आएगा हमारे पास में चालीस बटा, और ये क्या हो जाएगा मेरे पास में एक सौ बीस डिवाइडेड बाय दो, तो क्या आ जाएगा मेरे पास में ये साठ, एक सौ साठ, और ये मेरे पास में आ जाएगा अस्सी और इंटू हंड्रेड। तो अब मेरे पास में क्या है, ये पचास परसेंट आया। ठीक है, और मैं यहाँ पर निकालूंगा परसेंटेज चेंज इन प्राइस वाला, तो डेल्टा पी क्या है दो, और नीचे आपका आ जाएगा दस प्लस बारह डिवाइडेड बाय दो और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो जैसे कि दो हो गया, अब मेरे पास में हो गया बाईस, ये हो गया ग्यारह इंटू हो गया हंड्रेड, तो हो गया दो सौ बटा मेरे पास में ग्यारह परसेंट। अब आप इसको सॉल्व करेंगे ईडी निकालने के लिए, तो परसेंटेज चेंज इन डिमांड आपके पास में कितना है पचास परसेंट, और ये कितना है आपका दो सौ बटा ग्यारह परसेंट। तो बस पचास गुणा ग्यारह बटा दो सौ सॉल्व करेंगे आप तो चार पर, और सॉल्व करेंगे तो चार दूनी आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पंचे बीस, तो कितना है आपका टू पॉइंट सेवन फाइव हमारा क्या आया यहाँ पर ईडी आया। और ऑब्वियसली ये नेगेटिव तो आएगा ही आएगा, एक चीज़ तो नेगेटिव होगी ही। ठीक है जी, तो ये क्या हो गया हमारे पास में, ये ईडी का फार्मूला हो गया। लेकिन आप यहीं पर अगर आप एक चीज, एक फार्मूला और आप समझ जाइएगा आर्क मेथड में, elasticity of demand equals to क्या था, परसेंटेज चेंज इन डिमांड, तो क्या निकल रहा था आपका change in demand divided by Q zero upon Q one divided by two into hundred. ये क्या है, percentage change in demand divided by percentage change in price divided by क्या था हमारा परसेंटेज चेंज इन प्राइस। तो परसेंटेज चेंज इन प्राइस कैसे निकाल रहे थे, upon P zero plus P one divided by two और इंटू हंड्रेड। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे सबसे पहले आपका हंड्रेड से हंड्रेड ये कट गया, और इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में क्या आ गया आपके पास में, आपके पास में आ गया डेल्टा क्यू अपॉन आपके दो से दो भी कट गया, तो delta Q by Q zero plus Q one और इंटू आपके पास में क्या आया P zero plus P one upon delta P. और आगे सॉल्व करेंगे तो क्या आया delta Q by delta P, पहले वाला ही फॉर्मूला बन गया, और इंटू बस पहले क्या होता था delta Q by delta P into P by Q होता था ना, बस यहाँ पर वही फॉर्मूला है, बस ये कर दो P zero P one Q zero और क्यू वन, यही बचा आपके पास में। तो आप इस तरीके से निकाल सकते हो। यार आप फॉर्मूले को एक्सप्लेन करते करते आपका पूरा पेज भर जाएगा, समझे या नहीं समझे? तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा होता है आर्क मेथड। क्लियर है जी? अब बात करते हैं हम ज्योमेट्री मेथड की। लास्ट मेथड इसकी कौन सी, ज्योमेट्री मेथड।
देखिएगा ज्योमेट्री मेथड क्या कहता है, इसको पॉइंट मेथड भी कहते हैं, ज्योमेट्री मेथड, और इसको आप क्या कहोगे, इसको आप पॉइंट मेथड भी कहेंगे। इसको आप क्या कहेंगे, इसको आप जो है पॉइंट मेथड कहेंगे। अब ये पॉइंट मेथड क्या होता है उसको हम समझते हैं। देखिए जरा, देखिए ज्योमेट्री मेथड और पॉइंट मेथड क्या होता है जी। इसका फॉर्मूला होता है इलास्टिसिटी का, lower segment, lower segment divided by upper segment. मेरा कहने का मतलब क्या है कि एक आप लाइन, चलिए ग्राफ से समझते हैं इस चीज को हम पहले। हाँ जी, देखिए ये हमारा ओरिजिन है, ये हमारा एक्स एक्सिस है और ये हमारा वाई एक्सिस है, और ये एक हमारा डिमांड कर्व आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर वही जनरली प्राइस और यहाँ पर आपकी क्वांटिटी है। मैं डिफरेंट पॉइंट्स ले रहा हूँ, ए बी सी ए ई सी और डी। क्लियर है जी। मैं यहाँ पर इलास्टिस-, इलास्टिसिटी निकाल रहा हूँ एट ए पॉइंट, ठीक है जी। इलास्टिसिटी किस पे निकाल रहा हूँ मैं, एट ए पॉइंट। तो जरा ध्यान समझिएगा, फर्स्ट Price elasticity at a point, at a point. Formula क्या कहता है? Lower segment divided by upper segment. तो लोअर सेगमेंट ए से, ए पॉइंट से नीचे लोअर सेगमेंट कितना है, है हमारे पास में ए बी है ना, ए पॉइंट से नीचे का लोअर सेगमेंट सारा देख लियो, देख लो कितना है, ए बी है। और अपर सेगमेंट क्या है? अपर सेगमेंट कुछ है ही नहीं, जीरो। तो इसका मतलब क्या हुआ, आपका इन्फिनिटी आंसर आएगा, और इन्फिनिटी का मतलब क्या होता है, परफेक्ट इलास्टिक। ठीक है, समझे? तो अब यहां पर ED at point number 2, ED at, at point D, ED at point D, formula हमारा क्या है, lower segment divided by upper segment. तो डी के नीचे लोअर सेगमेंट क्या है आपके पास में, डीबी, और अपर सेगमेंट क्या है, डी पॉइंट पर। लोअर सेगमेंट तो ये सारा जाएगा और अपर सेगमेंट कितना होगा, इतना। ठीक है जी, तो ये कितना है मेरे पास में, एडी। तो आप इस बात को समझते हैं कि ये आपका नोमिनेटर है और ये आपका डिनोमिनेटर है। तो आप यहाँ पर इस बात को समझ लीजिए कि डी बी इज आपका लोअर सेगमेंट है ना, ये आपका अपन में अपर सेगमेंट, तो D B is greater than A D. तो यहाँ पर अगर आपका नोमिनेटर बड़ा है, क्योंकि देखिएगा आपका डी बी ज़्यादा बड़ा है ना लेंथ में और आपका ए डी छोटा है, तो डी बी बड़ा है और ए डी छोटा है आपका। तो यहाँ पर आपका नोमिनेटर जब डिनोमिनेटर से बड़ा होता है तो ई डी क्या होता है, ई डी आपका ग्रेटर देन 1 होता है। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं इलास्टिक। ठीक है, अब third point, ED at, ED at, at, at the point, ED at the point E. ठीक है जी, तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपके पास में लोअर सेगमेंट क्या है, ई से ई बी, अपर सेगमेंट क्या हो गया, ई ए, और आप समझते हैं क्या, E B equals to E A, दोनों बराबर है। इसका मतलब क्या हुआ आपका, ई डी इक्वल्स टू 1, और इसी को आप क्या बोलेंगे, इसी को आप बोलेंगे यूनिट इलास्टिक। ठीक है जी, फिर बात समझ रहे हैं आप।
अब point number five, sorry point number four, ED at the point, ED at the point, किस पॉइंट पर? एट द पॉइंट सी। तो लोअर सेगमेंट क्या है आपका? सीबी या बीसी बोल दो, और अपर सेगमेंट क्या है आपका? एसी। तो आपको पता है कि इस बार क्या हुआ आपका बीसी जो है वो छोटा है एसी से, न्यूमरेटर जब छोटा हो जाता है आपका डिनोमिनेटर से तो जो रिजल्ट है वो एक से कम आता है। तो जो ये आपका हो गया, ये आपका हो गया इनइलास्टिक। ठीक है जी, क्लियर है, समझे? पॉइंट नंबर, पॉइंट नंबर फिफ्थ, हाँ क्वेश्चन में लिखा रहेगा कि आप पॉइंट ज्योमेट्री मेथड को एक्सप्लेन करो, साथ में, अ, determinants of elasticity of demand को भी एक्सप्लेन करो। अब वो डिटर्मिनेंट्स तो वही है जो आपने पहले पढ़ा है, उस, उससे वो चेंज नहीं होगा, बट आपका पॉइंट मेथड कह रहा है या ज्योमेट्रिक मेथड कह रहा है तो आपको ये बता, ये लिखना पड़ेगा ना। बस फॉर्मूला लिख दोगे या पाँच पॉइंट डाल दोगे तो चलते रहेगी कहानी, समझे? तो आपके पास में क्या हो गया, अ, ईडी एट द पॉइंट। अब हर पॉइंट की ईडी आपको निकालने का तरीका तो सेम ही रहेगा, वो क्या रहेगा? Lower segment divided by at the point, कौन से पॉइंट पर? बी पॉइंट पर। लोअर सेगमेंट क्या है? बी से नीचे कुछ है ही नहीं, जीरो। और अपर सेगमेंट क्या है आपका? पूरा ए बी है, तो आंसर जीरो। जीरो का मतलब क्या होता है? परफेक्ट इनइलास्टिक। मेरी बात समझे? तो कभी भी आपका ज्योमेट्री मेथड आ जाए तो सबसे पहले आप क्या करोगे, फॉर्मूला लिख देना, डायग्राम बना के पॉइंट का नाम दे देना। अब बस price elasticity of at point A, तो लोअर सेगमेंट ए के नीचे कितना है, कितना है। अब, अब ये देखो कि वैल्यूज क्या आएँगी। इन्फिनिटी मतलब क्या होता है, ठीक है ना, लेस देन वन मतलब क्या होता है, ग्रेटर देन वन मतलब, ये आपको परसेंटेज मेथड से ही आपको नॉलेज मिल जाती है। तो आपको कुछ खास यहाँ पर मेहनत करने को नहीं देखने को मिलेगा आपको। क्लियर है? खैर मैं यहाँ पर दोनों मेथड बता चुका हूँ, ज्योमेट्री मेथड ही बता चुका हूँ। तो क्वेश्चन मेरे पास में ये आपका पॉइंट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, जिसके इसमें लिख रखा है lower segment divided by upper segment, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास में सारे पॉइंट आपके पास में ईडी का पॉइंट दिया हुआ है, जैसे मैंने अपना ग्राफ बनाया है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपके पास में ए पॉइंट पर ईडी कितना आया था बताइए, ईडी इन्फिनिटी आया, इस पर क्या आया ईडी ग्रेटर देन वन आया, इस पर क्या आया ईडी इक्वल्स टू वन आया, और इस पर क्या आया ईडी लेस देन वन आया, और इस पर क्या आया ईडी इक्वल्स टू जीरो आया। ये आया ना हमारा।
तो ये ज्योमेट्री मेथड में कुछ खास नहीं, बस उन्हीं बातों पे चर्चा लेकर के ये आए हुए हैं। ठीक है जी, क्लियर है? तो आप उन्हीं बातों को लिखो जो मैंने आपको कैलकुलेट करा है, वही आपका यहाँ पर सफिशिएंट हो जाता है। तो अब मेरी बात समझिएगा, आपसे क्वेश्चन अगर ऐसा आ जाएगा explain the method of price elasticity of demand, question क्या अगर आपके पास में आ गया, explain the method of price elasticity of demand, ये क्वेश्चन अगर आपके पास में आ गया तो क्या करेंगे? तो सबसे पहले इसके आंसर में आप फर्स्ट परसेंटेज मेथड डिस्क्राइब करेंगे, जो कि अच्छे से डिटेल में हमने समझा, आउटलेट मेथड या एक्सपेंडिचर मेथड चर्चा में लेकर के आओगे। उसके बाद आप जो है ज्योमेट्री मेथड, ठीक है, और देन उसके बाद आप क्या करेंगे, आर्क मेथड। तो आप बस इन चारों को आप एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है ना। तो आपके पास में क्या आ जाएगा, method of elasticity of demand की बेसिकली चार मेथड आपके पास में आ गए, percentage method, expenditure method, geometry method और एक आपका हो गया आर्क मेथड। तो आप इन चारों मेथड के बारे में इनका फॉर्मूला वगैरह, क्योंकि आपको इतना ज़्यादा थ्योरी भी नहीं लिखने की जरूरत पड़ेगी, सबके बारे में डिटेल में लिखने के लिए बैठ गए तो आपको पेपर पूरा इसमें चला जाएगा। तो इसका फॉर्मूला वगैरह लिख करके थोड़ा थोड़ा थ्योरी लिख, आप जो आपको इसकी नॉलेज है वो आप लिख दीजिए, तो वही आपके पास से बहुत ज़्यादा स्पेस ले जाएगा, वही आपको फुल मार्क्स दे देगा। तो इस क्वेश्चन की इतनी हेडेक लेने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी, बस परसेंटेज मेथड को अच्छे से कर लीजिए, सब कुछ उससे रिलेट होता हुआ चला जाएगा। तो आप पाँच से सात मिनट में इसको तैयार कर सकते हैं इस सवाल को। ये आया हुआ है आपके पेपर में, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। क्रॉस वाला मेथड मैं, अ, दो तीन बार बता चुका हूं पीछे कि क्रॉस वाले में डिमांड आप जिस कमोडिटी की ले रहे हैं, प्राइस किसी इसके रिलेटिव गुड्स की ले लीजिए। अब मान लीजिए रिलेटिव गुड्स में सब्स्टिट्यूट भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट्री भी हो सकता है, सब्स्टिट्यूट की ले लेंगे तो प्राइस उसकी बढ़ेगी, तो यहाँ पे डिमांड भी बढ़ेगी, क्योंकि पॉजिटिव रिलेशन होता है सब्स्टिट्यूट के अंदर। अब बस प्राइस और डिमांड में आप निकाल लो, बस लिखने वक्त इस बात का ध्यान रखना है कि percentage change in demand of X commodity, इसकी demand, and percentage change in price of price किसी और की ले रहे हो वाई कमोडिटी। अगर पॉजिटिव आपका आंसर यहाँ पर आ जाता है क्योंकि आपने सब्स्टिट्यूट कर लिया है, तो आपके पास में इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है जी?
समझ में आया या नहीं आया, पूछो जरा, कोई डाउट है तो। क्लियर है, समझ गए, कोई डाउट?